Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नई भर्ती समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी के बारे में। और दोस्तों चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी वैकेंसी के अपडेट, रिजल्ट के अपडेट मिलते रहेंगे। दोस्तों यदि आपके मन में कोई सवाल होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें, वीडियो को जरूर पूरा देखें। दोस्तों आपको पता है कि अभी हाल ही में विधान परिषद के थ्रू कई तरह के वैकेंसी निकली थी और उसमें आपका समीक्षा अधिकारी के भी पोस्ट थे और उसका एग्ज़ाम भी इसी महीने में होने वाला है। जैसा कि 22 दिसंबर को ये एग्ज़ाम होने वाला है समीक्षा अधिकारी के और उसमें जो भी बहुत सारे पोस्ट थे उन सभी के। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी के पोस्ट जो हैं वो कई विभागों में जारी किए जाते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से भी भर्ती निकलती है, उसके साथ ही यूपीपीसीएल के थ्रू। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी RO और ARO की वैकेंसी आती रहती है। कभी RO की आती है तो कभी ARO की आती है और कभी-कभी साथ में ये वैकेंसी देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों अभी हाल ही में सचिवालय के थ्रू भर्ती आई हुई है और उत्तर प्रदेश विधान परिषद में वैकेंसी आई है। लेकिन अब जो वैकेंसी आने वाली है वो वैकेंसी उत्तर प्रदेश विधान सभा के थ्रू आने वाली है और इसमें आपको समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी के पोस्ट देखने को मिलेंगे। अब कब तक विज्ञापन जारी होगा इसका अभी निश्चित डेट नहीं है, लेकिन ये मानकर चलिए कि एक महीने के अंदर इसकी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि दोस्तों इस वैकेंसी के इंतज़ार में आप न बैठें, क्योंकि दोस्तों उसकी तैयारी आप अभी से कीजिए, ये आपके लिए सबसे बेहतर होगा। दोस्तों इसके पोस्ट की बात करें तो लगभग आप ये मानकर चलिए कि जो विधान परिषद के पोस्ट हैं इसमें तो बहुत ही कम पोस्ट थे, टोटल 19 पोस्ट थे। लेकिन इसमें जो है आपका विधानसभा में लगभग 80 प्लस सीट होने की संभावना है, यानी कि 80 से ज़्यादा सीटें इसमें होने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों आप तैयारी करते रहिए, लेकिन इसका ये भी ध्यान रखिएगा कि एग्ज़ाम भी इसी तरह करवा लिया जाएगा और बहुत जल्दी, मतलब ये मानकर चलिए पाँच से छः महीने में इसकी वैकेंसी को पूर्ण कर लिया जाएगा। और दोस्तों आपको पता होगा कि ये जो पेपर होता है प्री और मेंस के थ्रू पेपर होता है और ऑब्जेक्टिव टाइप की ये पेपर होते हैं। और दोस्तों यदि ARO की वैकेंसी निकलेगी तो उसमें ज़रूरी होता है ओ लेवल। तो यदि आप कंप्यूटर से ओ लेवल नीलेट से कर लेते हैं तो ये आपके लिए बेहतर होगा। और यदि आपके पास ये डिग्री है तो सबसे बड़ी अच्छी बात है आपके लिए कि आपको थोड़ा इसमें सिलेक्शन के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि ओ लेवल जो है वो कंपटीशन के हिसाब से देखें तो जिनके पास ओ लेवल होता है वो कंपटीटर नहीं होते हैं, और जिनके पास नहीं है उनके पास, जिनके पास ओ लेवल की डिग्री नहीं है, वो लोग इसकी फ़िलहाल में जो है तैयारी कर रहे हैं और अपना ये डिग्री हासिल कर रहे हैं। तो यदि आपके पास ओ लेवल नहीं है और केवल ट्रिपल सी है तो ट्रिपल सी काम नहीं चलने वाला है। आप ओ लेवल की पढ़ाई करके एक साल के कोर्स हैं, इसको कंप्लीट करके आप ओ लेवल की डिग्री हासिल कर लें, जिससे कई विभागों से आने वाली भर्ती को सहायक समीक्षा अधिकारी को आप देख सकते हैं। तो उसके लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो दोस्तों अपनी तैयारी ज़ोर शोर से कीजिए और जल्द ही आपको ये भर्ती देखने को मिल सकती है। और दोस्तों 2020-21 की भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भी समीक्षा अधिकारी व सहायक समीक्षा अधिकारी की भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। तो यानी कि आप ये मानकर चलिए कि आप यदि केवल समीक्षा अधिकारी की पोस्ट को प्रेफर करते हैं और एक अधिकारी रैंक की जॉब के लिए आप तत्पर हैं तो आपको सिलेक्शन ज़रूर मिलेगा। उसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और प्री और मेंस के थ्रू आपको पता होगा इसका एग्ज़ाम प्रोसेस क्या है, ऑब्जेक्टिव टाइप है और इससे रिलेटेड आपके जो टॉपिक होंगे या फिर जिसमें आपको डाउट होगा, यदि आप नए स्टूडेंट हैं उसके बारे में नहीं जानकारी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आप तैयारी कीजिए, तब तक आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। और भी कोई खबर मिलती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.